sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। संज्ञा प्रकरण को हम शुरू कर रहे हैं, ये शब्द ही भी गलत है, शुरू कर चुके हैं और उम्मीद है आपको दो उसमें से वीडियो मिल भी गए होंगे। तो कम से कम एक बार हमें ऐसा पता चल जाए कि हम सही समझा रहे हैं तो हमारा उत्साह जो है अच्छे से बढ़ जाएगा। ओ क्या माध्यम हो सकता है? सिर्फ एक दो माध्यम है, एक तो लाइक माध्यम है और दूसरा है कमेंट। तो कमेंट में ज़्यादा समय लग जाता है, शायद आपको इतना समय ना मिल पाता हो, बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो कम से कम लाइक में तो मुझे लग रहा है एक सेकंड में नहीं जा करके केवल प्रेस करना है, उसको दबाना है, तो हमें लगेगा कि हाँ हम अच्छे से अध्ययन करा पा रहे हैं। तो हम चलते हैं आज संज्ञा प्रकरण के एक सूत्र पर। संज्ञा प्रकरण, ठीक है। इसमें कायदे में जो मैं आज समझाने जा रहा हूं वो संधि में समझाना चाहिए था, लेकिन मैंने उसको संधि छोड़ दी थी क्योंकि इसमें संधि को समझाने में प्रकृति भाव संधि के नाम से है वो, लेकिन मुझे कुछ उसमें ठीक नहीं लगा, खास नहीं लगा। तो मैं यहाँ जो समझाऊंगा वो आप प्रकृति भाव संधि के अंतर्गत भी रख सकते हैं इसको, ठीक है। मैं पूरा डिटेल में समझाऊंगा, पूरा विस्तृत रूप से समझाऊंगा और कोशिश करूंगा कि संधि भी आपको इसमें पूरी से समझ में आ जाए कि कौन सी संधि होनी चाहिए थी और क्यों नहीं हुई है। तो यहाँ चलते हैं। ईदु दे द्विवचनम प्रगृह्यम, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसकी व्याख्या करूंगा तो आपको बातें और साफ होती चली जाएंगी। देखिए ईदु देद, अब देखिए इसमें तीन प्रकार से इसको हटा सकते हैं, बांट सकते हैं तीन भागों में। जैसे ईत, थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा आपके, फिर है ऊत और फिर है एत, ठीक है। ईत ऊत एत, ये इसका व्याख्या हुई। अब बात आती है द्विवचनम की। द्विवचन हम सब जानते ही हैं। फिर आती है प्रगृह्यम। द्विवचन का मतलब द्विवचन ही है। प्रगृह्यम का मतलब होता है यहां, यहां संज्ञा है इसका, हाँ, प्रगृह्यम नाम है इसका। अब प्रगृह्यम संज्ञा होती किसकी है ये मुख्य है, तो इसके लिए थोड़ा सा ध्यान देंगे तो बातें साफ हो जाएंगी। ईकारांत, उकारांत, एकारांत, एक बार और, ईकारांत, उकारांत, एकारांत, जब ये किसी शब्द के अंत में हो ऐसा कोई शब्द जिसके अंत में ई हो, जिसके शब्द के अंत में ऊ हो और ए हो, है ना, आई नहीं ए, और वो ऐसे बहुत सारे शब्द मिल जाएंगे हमको, ठीक है। लेकिन दूसरा ही कहता है ये द्विवचनम, अर्थात वो जो ईकारांत, उकारांत और एकारांत शब्द हैं वो द्विवचन के ही होने चाहिए। समझ में आ गई होगी अब थोड़ी सी बातें। ईकारांत, उकारांत, एकारांत ये द्विवचन के अंतर्गत प्रयोग किए जाने वाले शब्दों की प्रग्रहिम संज्ञा होती है, ठीक है। जब मैं इसके एक दो उदाहरण दूंगा तो आपको बातें साफ होती चली जाएंगी। जैसे हरि शब्द है, ठीक है ना, विष्णु शब्द है, गंगे शब्द है। बात देखिए, यहां जो ई है हमारे पास दीर्घ ई है, विष्णु में दीर्घ ऊ है और ए गंगे में ए है, लेकिन इसका मूल क्या है? हरि, ठीक है ना, विष्णु और ये गंगा, यही तो है। अब इसका एक वचन तो हमारे पास ये है, तो हमारा ये द्विवचन हो गया। अब द्विवचन हो गया तो इनकी कौन सी संज्ञा हो गई? प्रग्रहिम संज्ञा हो गई, ठीक है। लेकिन यहां एक बात और समझने की है, पूरे शब्द की प्रग्रहिम संज्ञा नहीं होती है, याद रखना, क्योंकि हम ये संधियां जो है जो स्वर संधि के ही अंतर्गत आती है, इसलिए स्वर की ही प्रग्रहिम संज्ञा होगी, अर्थात ईत, ऊत और एत इनकी द्विवचन के अंतर्गत होने से प्रग्रहिम संज्ञा होगी, क्योंकि जब संधि होती है तो स्वर बदले जाते हैं, शब्द नहीं बदले जाते। ये बहुत वैसी बात बता रहा हूं आपको, थोड़ा गहरी लेकिन थोड़ा सा समझने की है। प्रग्रहिम संज्ञा किसकी होगी? ईत की, ऊत की और एत की, अर्थात ई, उ और ए की प्रग्रहिम संज्ञा होगी यदि वो शब्दों के साथ द्विवचन में प्रयोग की जा रहे हों, ठीक है। तो फिर वो स्वर बदले नहीं जाएंगे, क्योंकि ये स्वर के अंतर्गत आते हैं, इसलिए इसको प्रकृति भाव भी बोला गया है। ज्यों कि त्यों रहते हैं, प्रकृति जैसी थी मतलब मूल की तरह ही वो रहते हैं। अब मान लीजिए इसमें थोड़े से उदाहरण देख लेंगे तो इसी में, इसी के आगे लिख दूंगा मैं, बिल्कुल साफ हो जाएंगी बातें। एतौ इमौ अमु, ठीक है। अब देखिए ये है, अब इनके साथ में क्योंकि हमने पढ़ा है इक के स्थान पर यण आदेश हो जाता है यदि अचवाद में हो तो, है ना। तो इसका क्या हो जाता, यण संधि हो जाती, लेकिन क्योंकि इसको प्रकृति भाव हो गया, हमने देख लिया, इसलिए स्वर को यहां बदला नहीं जाएगा। एक बार फिर बताऊंगा, शब्द की प्रकृति भाव नहीं होता, शब्द को प्रकृति भाव संज्ञा नहीं होती। किसकी होती है? ई उ ए, इन स्वरों की प्रकृति भाव प्रग्रहण संज्ञा होती है। और कब होती है? जब वो द्विवचन के अंतर्गत प्रयोग किए जा रहे हों। ठीक है, तो ये ज्यों की त्यों रहेंगे, इसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा, इसमें एक भी प्रतिशत बदलाव नहीं होगा, क्योंकि हमें ये सब संधियां जो पीछे पड़ी हैं, मैं उनका लिंक भी डिस्कस में डाल दूंगा, उनमें जाकर के पहले अध्ययन कर लें कि इनका क्या होता था, फिर उसके बाद में ये पूरी बातें समझ में आ जाएंगी। ज्यों की त्यों रहेगा ये हरि ये तो इसको प्रकृति भाव संधि भी बोल, बोल सकते हैं। विष्णु हिमऊ और ये गंगे अमु। उम्मीद है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मैं अब अगले एक सूत्र है इसी का, हालांकि इससे हो जाता था, लेकिन क्यों दूसरे सूत्र की आवश्यकता पड़ी वो हम उसी सूत्र में जानेंगे। तो चलते हैं हम दूसरे सूत्र पर। अगला है अदसो मात। मैंने जो उदाहरण दिए हैं अभी सूत्रों में, आप उनका यदि अभ्यास करेंगे, क्योंकि चीज़ें खाली वीडियो से ही समझ में नहीं आती। ये मानते हैं हम कि सुनना और देखना, जब दो दृश्य श्रव्य जो सामग्री होती है वो ज़्यादा प्रभावित करती है, लेकिन जब तक हम उसका अभ्यास ना करें, इसके सिवा भी और बहुत सारे उदाहरण हैं, तो उनका जब अभ्यास करेंगे तो हमारी मस्तिष्क में, अवचेतन मस्तिष्क में बैठ जाएगी, फिर हम उसको याद करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। तो अदसो मात, अदस क्या है इसको देख लेते हैं, और फिर मात। अदस शब्द है, ठीक है ना, सर्वनाम, सर्वनाम शब्द है ये। मात का मतलब है मां के बाद, मकार के बाद।
यहां मात शब्द क्या है? मकार के बाद, लेकिन बात क्या, इसमें दो चीज ले गई हैं सिर्फ। क्या है कि अगर अष्टाध्यायी को हम क्रम से अध्ययन करें तब समझ में आती हैं चीजें बहुत सारी। पहले जो सूत्र दे रखे होते हैं उनसे उनको उधार ले लिया जाता है, मेरे नजर में तो उसको उधार ही बोलेंगे। तो इसमें के बाद में ई और ऊ को लिया गया है, ई और ऊ अर्थात ईत और ऊत, ये हमने दोनों पढ़े थे पिछले बार सूत्र में, इन दोनों को लिया गया है। यदि मां के बाद में ई और ऊ हो अर्थात मी और मुंह हो, इस तरह से हो, तो क्या हो जाता है, उसकी प्रगृह्म संज्ञा हो जाती है। अब बात आती है ईद उदय द्विवचन प्रगृह्म से भी इसकी प्रगृह्म संज्ञा हो सकती थी, तो इसका एक कारण है, वो मैं यहाँ लिख के बताता हूं आपको। देखिए इसमें हमें जो रूप प्राप्त होते हैं वो इस तरह से पूरे लिख लेते हैं, समझ में आ जाएगा फिर बात में। प्रथमा का ले लेते हैं पुल्लिंग में, है ना, प्रथमा के बहुवचन, प्रथमा के बहुवचन में हमें क्या प्राप्त होता है, अमी। अब चलिए ये किस में है, पुल्लिंग में, यहां लिख दूं मैं, प्रथमा के और प्लस द्वितीया के, अब द्विवचन की बात आएगी, द्विवचन में रूप बनता है अमु, ये भी हम पुल्लिंग में ही लिखेंगे। ऐसे ही लिखते चले आए, प्रथमा द्वितीया द्विवचन, ये मिलता है अमु स्त्रीलिंग में, है ना। ऐसे ही फिर प्रथमा प्लस द्वितीया द्विवचन अमु, ये मिलता है हमको नपुंसकलिंग में। बात यहां थोड़ी समझने लायक है, यहां जो अमु का प्रयोग किया गया है, ठीक है ना, नपुंसक है ये, ठीक है। अब देखिए हमारा जो पहला सूत्र था वो कहता था कि ईदु दे द्विवचनम प्रगृहम, अर्थात द्विवचन की, किसकी, द्विवचन, जो द्वितीय विभक्त द्विवचन में जो प्रयोग किए गए हैं शब्द उनकी वो प्रगृहम संज्ञा करता है। लेकिन यहां पर जो हमें प्राप्त होती है अमी, वो द्विवचन में ना होकर के बहुवचन में प्रयोग की जा रही है, ठीक है। और ये किसमें है, ये पुल्लिंग में है।
तो इस केवल इसके लिए, पुल्लिंग के लिए इस सूत्र का निर्माण करना पड़ा, अन्यथा कोई भी आवश्यकता नहीं थी, उसी में वो प्रयोग किए जाते हैं। ये जो पुल्लिंग है, अब जब एक ले लिया है इसमें तो दोनों ही पुल्लिंग के लिए इस सूत्र को निर्मित किया गया है। बाद बाकी जो हमारे पास चार बचे, प्रथमा, द्वितीय, द्विवचन, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में, ये हमारे दोनों अमु और अमु ईदुदे द्विवचन प्रग्रहम से ही उनकी प्रग्रहम संज्ञा हो जाएगी। कभी आ जाए प्रश्न आ जाए कभी कि पुल्लिंग में अमी और अमु की जो संज्ञा होती है वो किसके द्वारा होती है, तो अदसो माद के द्वारा। लेकिन इनकी आ जाए कभी तो ईद उदे द्विवचन प्रग्रहम के द्वारा ही इसमें क्या होती है, संज्ञा होती है। कौन सी? प्रग्रहम संज्ञा। ठीक है, तो मैंने इसको अच्छे से समझाने का प्रयास किया है। मैं इसके उदाहरण दे देता हूं एक दो। अमी, अमु और अमु, है ना, इसको देख लेते हैं। ईशा, देखिए प्रकृति भाव रह जाती है। अगर हम इसमें संधि देखें तो संधि कौन सी हो रही है? अकाह सवर्णे दीर्घा से दीर्घ संधि हो रही है, तो प्रयोग क्या हुआ था? अमीषा प्रयोग हो जाता, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि हमने इसको सही से जान लिया है तो प्रकृति भाव ही रहेगा, बन जाएगा ये अमीषा। ठीक है, ऐसे ही इनको भी हमें जानना चाहिए। उम्मीद है ये आपको सही से समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कोई आपको कहीं भी किसी भी प्रकार का संदेह हुआ करे तो मुझे कमेंट में अवश्य कमेंट किया करें। हो सकता है मैं कमेंट में ही उसको समझाने का प्रयास करूं, कुछ दोबारा से वीडियो बनाना तो मुझ, मुझे नहीं लगता है कि संभव है, लेकिन कोशिश करूंगा मैं उसको सही से आपको बता दूं। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।